असलाम अलेकुम इट्स अलेसन नबर टू पार्टस अब कंप्यूटर में टॉपिक 1 में हम लोगों ने दोग पार्टस अब कंप्यूटर के बारे में पढ़ा था कौन सा हाँ आप लोगों कि अपने नहीं ए में पार्टस कीवट का लाख नाम किया था Because of keyboard में बहुत सारी कीज होती हैं जिसकी बज़ जासे इसका नाम क्या रख दिया क्या था keyboard रख दिया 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 और keyboard is used to enter the data ने जो दा कंप्थेटर किबोर्ट किसके लिए काम आता है computer में data को डालने के लिए काम आते हैं हम computer से data को देते हैं वो हम किसके थ्रो देते हैं, कीबोर्ट के थ्रो देते हैं, और नेक्स हमारे पास से, तबटन अन्द कीबोर्ट इसको हमारे पास कीबोर्ट पर जो बटन्स होते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, कीज, और अकब बिरॉर के जो बटन्स हैं, उसमें कितनी कीज होती हैं, किए यहां पर हमारे पास एक और पार्ट ओप्पुटर की इमेज मोजूद है इसको हम कहते हैं माउस इसको हम क्या कहते हैं माउस हमारे पास ही किसका पार्ट है कम्पुटर का माउस हम क्या क्या काम करते हैं माउस हमारी मदद करता है यानि पिक्चर कंपुटर पे बनाने के लिए और साथ में किसी भी कंपुटर के स्क्रीन पे किसी चीज को पॉइंट करने के लिए इसको इन्पुट करने के लिए हमें क्या यूज करते हैं माउस यूज करते हैं माउस माउस के अंदर कितने बटन्स होते हैं ? 2 कितने बटन्स होते हैं ? 2 लेफ्ट बटन एंड राइट बटन The pointer is an arrow जब हम माउस को कीपोर्ड माउस को जब हम स्क्रीन पे हम यूज करते होते हैं तो हमारे पास इसमें हमारे स्क्रीन पे एक arrow शो होग हो रहा होता है Więc mean कि जब माउस का पॉइंटर होता है वसको हम क्या कहते है? एरो कहते है जो हमारे माउस का पॉइंटर जो हे वई हो रहा होता है असे व एरो की फॉम में होता है Thank you